किसमें बेटा? chemical energy में। और बेटर है कि आप कॉमा की जगह पे क्या लगा लो, आर और के दे रखा है। Hello everyone, welcome back to the channel. My name is Himanshu Agnihotri. आज बेटा हम लोग पढ़ेंगे electrochemistry का थर्ड लेक्चर, ठीक है ना। electrochemistry में हम लोगों ने इलेक्ट्रोलिटिक सेल से पहले का जितना भी पार्ट था वो कंप्लीट कर लिया। आज हमारी जो चैप्टर की स्टार्टिंग है वो होगी इलेक्ट्रोलिटिक सेल से। तो पहली बात तो बेटा इलेक्ट्रोलिटिक सेल होती क्या है, मैंने आपको बताया था electrochemical cells are those, electrochemical cell क्या होती है जो chemical energy को electrical energy में कन्वर्ट करें। और जब हम बात करेंगे electrical energy की, सॉरी इलेक्ट्रोलिटिक सेल की, तो ये क्या करेगा, ये हमारी जो electrical energy होंगी, राइट, electrical energy को कन्वर्ट करेगा किसमें बेटा, chemical energy में, chemical energy में। तो हमने पढ़ा था कि electrochemistry में दो टाइप का ही ट्रांस, ट्रांसफॉर्मेशन होगा। एक क्या होगा, एक हमारी chemical energy कन्वर्ट होगी इलेक्ट्रिकल के अंदर, जिसे हम लोग बोलेंगे कि इलेक्ट्रोकेमिकल सेल। दूसरा होगा इलेक्ट्रिकल का कन्वर्जन किसके अंदर बेटा, केमिकल के अंदर। और इसी प्रोसेस को, इसी रिएक्शन को, इसी सेल को आप क्या कहोगे, इलेक्ट्रोलिटिक सेल कहोगे। अब इसका एक बार वर्किंग देखते हैं। तो वर्किंग के लिए देखो बेटा, फॉर एग्जाम्पल मैंने क्या करा, एक बीकर लिया, इसमें एक ही बीकर लिया जाएगा और उसमें आप क्या करो, मॉल्टन NaCl fill कर दो, ठीक है ना। तो मैंने क्या करा, इसमें जो है मॉल्टन NaCl को फिल कर दिया। कल आपने पीडीटी पढ़ा था, आपको याद होगा मॉल्टन NaCl में और एक्वस NaCl में क्या डिफरेंस था। इसके लास्ट वाले लेक्चर में जाना, हम लोगों ने वहां पे पीडीटी पढ़ा था, प्रेफरेंशियल डिस्चार्ज थ्योरी, और उसमें हमने देखा था कि जो हमारे पास मॉल्टन NaCl है, जब उसकी रिएक्शन हम एनोड और कैथोड पे करा रहे थे तो हमें क्या हो रहा था, एनोड पे मिल रहा था Cl2, cathode पे मिल रहा था सोडियम सॉलिड। लेकिन जब एट द सेम टाइम हम एक्वस NaCl की रिएक्शन करा रहे थे एनोड और कैथोड पर, तो क्या हो रहा था बेटा, तो कैथोड पे तुम्हें सोडियम नहीं मिल रहा था, तब मिल रहा था आपको हाइड्रोजन गैस कैथोड पे और एनोड पे Cl2 gas. तो ध्यान रखना दोनों का मीनिंग अलग अलग है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि जो एक्वस काम करेगा वही हमारे पास मॉल्टन करेगा। तो इसमें हम क्या भरेंगे, मॉल्टन NaCl। और जब मैं बोल रहा हूं NaCl एक सॉल्ट है, तो कल भी बताया था कि जितने भी एसिड बेसेस और सॉल्ट होते हैं वो अपने आयंस की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, ना कि दिस। ओवरऑल मॉलिक्यूल तो न्यूट्रल ही रहेगा क्योंकि एक पे पॉजिटिव एक पे नेगेटिव है। अब करना क्या है, इसमें आप क्या करो बेटा, दो रॉड लगा दो। तो मैंने एक लगा लिया रॉड नंबर, ये हो गया हमारे पास वन, ठीक है ना, ये हो गई रॉड वन, और एक हम रॉड लगा देंगे इसमें सेकेंड। अब इनमें से क्या होगा, एक एनोड होगा एक कैथोड होगा। अभी हमें नहीं पता कौन एनोड कौन कैथोड होगा, क्योंकि मैंने बोला था on the basis of charges you can not decide कि एनोड क्या होगा और कैथोड क्या होगा। हम तो इस बात पे डिसाइड करेंगे कि जहां पे ऑक्सीडेशन हो रहा होगा वो वाला इलेक्ट्रोड हमारा क्या हो जाएगा, एनोड, और जहां पे रिडक्शन हो रहा होगा वो क्या हो जाएगा हमारा कैथोड। अब देखो मान लो मैंने बैटरी लगा दी, ये पॉजिटिव ये निगेटिव, आपको पता होना चाहिए पॉजिटिव टर्मिनल का मतलब होता है हायर पोटेंशियल, इसका मतलब होता है लोअर पोटेंशियल। अब अगर ध्यान से देखो, अगर ये पॉजिटिव टर्मिनल है तो कहने का मतलब है कि ये वाला जो पूरा इलेक्ट्रोड है ये भी एक पॉजिटिव चार्ज कैरी करेगा, right. And the same time, at the same time अगर ये इधर निगेटिव है तो इस पे क्या आ जाएगा बेटा, निगेटिव चार्ज आ जाएगा। और आपको जैसा कि पता है कि इसके अंदर कौन कौन प्रेजेंट है, एक तो Na पॉजिटिव प्रेजेंट है, दूसरा कौन प्रेजेंट है, Cl माइनस। Cl माइनस कहां जाएगा बेटा, इस साइड में। Na पॉजिटिव किधर जाएगा, इस साइड में। यानी कि अगर मैं आपसे बोलूं कि आप रिएक्शन लिखो किसकी, एट एनोड, है ना, या फिर एट कैथोड, तो आप लिख लोगे, बिल्कुल लिख लेंगे बेटा हम लोग, at anode and at कैथोड। क्या होगा रिएक्शन? मैंने बोला था एनायन जाता है एनोड पे, कैटायन जाता है कैथोड पे। तो एनोड पे एनायन जा रहा है, यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा होगा कि Cl माइनस क्या करेगा, अपना एक इलेक्ट्रॉन को त्याग देगा, निकाल निकाल देगा और कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, हाफ Cl2 gas में, राइट। और कैथोड पे क्या हो रहा होगा, कैटायन कहां जा रहा है, कैथोड पे, यानी कि सोडियम क्या करेगा, इसी एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा और कन्वर्ट हो जाएगा सोडियम सॉलिड में। इतनी बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। तो इलेक्ट्रोलिटिक सेल से बेटा बेसिकली आपसे ये रिएक्शंस ही पूछी जाएंगे और कुछ नहीं। आपसे क्या क्या बताओ, एनोड पे क्या होगा, कैथोड पे क्या रिएक्शन होगी, कोई भी सॉल्ट दे दिया, जैसे फॉर एग्जांपल AgCl दे दिया। अब AgCl में भी दो चीजें हैं, आपको एक तो मॉल्टन AgCl दिया जा सकता है या फिर एक्वस AgCl दे दिया गया। तो तुम्हें ध्यान क्या रखना पड़ेगा कि अगर हमारे पास मॉल्टन है तो उसके अंदर एक कैटायन होगा, एक एनायन होगा, कैटायन जाएगा कैथोड पे, एनायन जाएगा एनोड पे, या फिर कह दो और एनोड पे ऑक्सीडेशन होगा, कैथोड पे हमारा रिडक्शन होगा। बट अगर आपको कहीं पे एक्वस NaCl दे रखा है या एक्वस AgCl दे रखा है, उस केस में क्या करोगे, उस केस में आपको PDT पढ़नी होगी। मतलब कि हमें देखना होगा कि that ion will migrate first which has more SRP, standard reduction potential जिसका ज्यादा होगा वही क्या करेगा, वही तुम्हारा जाएगा कैथोड पे। और इन केस ऑफ एनायन मैंने आपको छोटी सी एक ट्रिक बताई थी, स्नो ओ सीबीआई, तो इस बात का ध्यान रखना। फिलहाल के लिए ये आपकी हो गई इलेक्ट्रोलिटिक सेल। अब मान लो इसमें तुम्हें मॉल्टन AgCl दे दिया जाए, जरूरी नहीं यहाँ पे NaCl ही दिया जाए तुम्हें, या फिर MgCl2 कुछ भी दे दिया जाए, तो हमें बस पता होना चाहिए हमें करना क्या है कि एनायन जाएगा एनोड पे, कैटायन जाएगा कैथोड पे, दोनों रिएक्शन हम लिख लेंगे, ठीक है ना। चलो चलें आगे, चले बेटा चलो। अब बात करते हैं कि ये कुछ हमें क्लास टेंथ की चीजें पढ़नी पड़ेंगी, क्योंकि आपके आगे आने वाले जो भी चीजें पढ़ोगे उनमें ये फॉर्मूले यूज होंगे। तो रेजिस्टेंस क्या होता है, रेजिस्टिविटी क्या होता है, कंडक्टेंस क्या होता है, कंडक्टिविटी क्या होता है, उसी को पढ़ते हैं। देखो अगर मैं आपको बोलूं रेजिस्टेंस, तो आपने पढ़ रखा है कि आर जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लेंथ के, R is directly proportional, sorry inversely proportional होता है किसके, एरिया के, है ना। और जब अगर इसे मैं ए मान लूं, इसे मैं मान लूं बी, इन दोनों इक्वेशन को इक्वेट करूंगा तो क्या लिखते हैं हम लोग, R is directly proportional to the L by A. Proportionality का जैसे ही आप साइन हटाओगे तो एक कांस्टेंट लग जाएगा, रो एल बाई ए, है ना। और यही हमारा आर का फॉर्मूला हो गया। अच्छा इसकी यूनिट क्या होती है, इसकी यूनिट होती है ओम, क्या लिखते हैं हम लोग, ओम लिखते हैं, और हम इस सिंबल से इसे डिनोट करते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे रो क्या है, रो आपकी रेजिस्टिविटी है, एल लेंथ है, और ए क्या है, एरिया किसका, वायर का, या जो भी ले रहे हो एक्स वाई जेड। चलो फिलहाल अब कंडक्टेंस क्या होता है, पहली बात तो बेटा कंडक्टेंस को हम लोग सी से भी डिनोट करते हैं और जी से भी डिनोट करते हैं, तो ध्यान रखना अगर जी लिखा है किताब में या क्वेश्चन में सी दे रखा है तो वो कंडक्टेंस ही है। कंडक्टेंस क्या होता है, कंडक्टेंस कुछ नहीं है बेटा, बस रेसिप्रोकल है आर का। तो अगर मैं बोलूं व्हाट इज जी, तो आप कहोगे सर जी होता है one by R, that's it, ठीक है ना। अब आर का फॉर्मूला आपके सामने लिखा, आपको अगर वैल्यू पुट करनी है आप इसमें वैल्यू पुट करके फॉर्मूला बना लोगे। दूसरी बात, आर का बेटा जो यूनिट है वो क्या होता है, ओम। अब यहां पे क्या है, अब यहां पे ऐसे लिखेंगे ना इसे हम लोग, वन अपॉन, अपॉन में ओम है ना, ओम की पावर क्या है यहाँ पे वन है, ऊपर जाएगा तो क्या होगा माइनस वन, तो इसे हम लोग लिखेंगे ओम इनवर्स, ठीक है। और इसी को हम लोग बोलते हैं मो, एम एच ओ, और इसी को बेटा हम लोग बोलते हैं साइमन, ठीक है। तो ओम इनवर्स, मो या फिर साइमन। और एक और चीज ध्यान रखना, इस वाला ये जो सिंबल है ना ओम इनवर्स, इसे ऐसे भी बनाया जाता है उल्टा करके, ठीक है, तो ये देख के डर मत जाना कि ओम इनवर्स आ गया, मो क्या हो गया, ये क्या हो गया, सब एक ही चीज है। चाहे तो आप ओम इनवर्स बोलो, चाहे आप मो बोलो, चाहे आप इसे ऐसे उल्टा करके बना दो, चाहे आपको साइमन। अब ये बना दो तुम थोड़ा ना बनाओगे, क्वेश्चन में तुम्हें दिया होगा, कहीं पे ओम इनवर्स लिखा होगा, कहीं पे साइमन लिखा होगा। तो अगर तुम्हें ये पता है कि ओम इनवर्स को ही हम क्या बोल रहे हैं, साइमन बोल रहे हैं, तो हमें क्लियर है, हमें यूनिट देख के हम पता कर लेंगे हमें क्या दे रखा है, कंडक्टेंस दे रखा है, कंडक्टिविटी दे रखा है, एक्स वाई जेड जो भी है। बताओ दोनों फॉर्मूले क्लियर हो गए। अब आ जाओ रेजिस्टिविटी पे। बेटा मैंने बोला इसे ही तो बोलते हैं रेजिस्टिविटी, ये जो आपका रो लिखा हुआ है, यानी कि अगर हम यहाँ पे हमारे पास फॉर्मूला क्या था, हमारे पास फॉर्मूला था R is equal to rho L by A, right, R is equal to rho L by A. तो अगर हम यहाँ से रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला निकाल निकाल लेंगे, बताओ बिल्कुल निकाल लेंगे। तो रो को इधर रखो, क्या हो गया, इसे इधर भेज दिया तो हमारे पास हो गया आर ए और एल इसके मल्टीप्लाई में तो डिवाइड में चला गया, तो क्या फॉर्मूला बन गया हमारे पास, रो इज इक्वल टू बन गया आर ए बाई एल। यहाँ पे जगह थोड़ी कम बच रही है, इधर लिख देते हैं। तो हमारे पास फॉर्मूला क्या हो गया, R rho is equal to हो गया हमारे पास आर ए बाई एल। अब जरा बेटा इसकी यूनिट निकाल लो, कैसे निकालोगे भाई, देखो आर की यूनिट क्या होती है, आर तो हमारे ओम होता है, ए क्या होता है बेटा, ए हमारा मीटर स्क्वायर या सेंटीमीटर स्क्वायर, एल किसमें, एल ले लो मीटर में, इससे ये कैंसिल, तो क्या बन गया ओम मीटर बन गया या ओम सेंटीमीटर बन गया, या तो इसे ओम मीटर बोल दो या तुम क्या बोलेंगे ओम सेंटीमीटर, ठीक है, ध्यान रखना दोनों में से कोई भी चीज लिख सकते हैं। और बेटर है कि आप कॉमा की जगह पे क्या लगा लो, और लिख लो, है ना, तो यहां पे ये या ये। अब बात करते हैं कंडक्टिविटी की। कंडक्टिविटी को बेटा डिनोट करते हैं किससे हम लोग, कप्पा से। ये क्या होता है, ये होता है कप्पा। और जैसे आपका कंडक्टेंस रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल होता है, ऐसे कंडक्टिविटी किसकी रेसिप्रोकल हो जाएगी, रेजिस्टिविटी की। यानी कि हम लोग कप्पा is equal to क्या लिखेंगे, वन बाई रो। अब देखो वन बाई रो, तो एक बार बताओ, तो ये वन अपॉन रो की यूनिट क्या निकाली हम लोगों ने, हमने बोला कि या तो हम क्या बोलेंगे, ओम बोलेंगे इसे, मीटर बोलेंगे या सेंटीमीटर, अगर इसे ओम सेंटीमीटर, अब नीचे है तो ओम की पावर वन, सेंटीमीटर की पावर वन, ऊपर लेके आओगे तो क्या बोलेंगे, तो ये हो जाएगा ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स, और इसी को आप बोल सकते हो साइमन सेंटीमीटर इनवर्स। और मैं आपको बता दूं, जब आप क्वेश्चंस करोगे तो आपको ये वाली ज्यादा यूनिट दिया जाएगा, ठीक है ना, तो घबराने की जरूरत नहीं है। जैसे आप देखोगे साइमन सेंटीमीटर इनवर्स, साइमन का मतलब होता है ओम इनवर्स, तो ओम इनवर्स और साइमन एक ही बात है। तो कहीं पर अगर साइमन सेंटीमीटर इनवर्स लिख के आ रहा, मतलब क्या दे रखा है, वो कंडक्टिविटी दे रखी है। देखो ये यूनिट्स याद करना इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अगर आप क्वेश्चन लगा रहे हो और ये बोला कि आपको ये दे रखा है उसकी यूनिट, तो अगर हमें इसका ये पता है कि इसकी यूनिट है क्या, तो हम देख के पता कर लेंगे ना क्वेश्चन में गिवन क्या क्या, नहीं तो क्वेश्चन कैसे लगाओगे बेटा, ठीक है। एक बार इसका प्यारा सा जल्दी से स्क्रीनशॉट लो। चले आगे बेटा, चलो आगे। अब नाउ अब हम बात करते हैं सेल कांस्टेंट क्या होता है। पहली बात तो यार सेल कांस्टेंट को आप डिनोट करते हो सिग्मा से भी, और इसे हम लोग जी स्टार से भी डिनोट करते हैं, और ये होता है लेंथ बाय एरिया का रेशियो, ठीक है। तो जी स्टार और सिग्मा is equal to क्या होता है, एल बाई ए।
एक रिलेशन देखते हैं के में, जी स्टार में और आर में। देखो बेटा आर का फॉर्मूला क्या था, आर का फॉर्मूला था रो इंटू में एल बाई ए, है ना। और ऊपर देखो जरा एल बाई ए को हम जी स्टार लिख सकते हैं कि नहीं, तो रो को रो ही लिखा रहने दो और एल बाई ए को हमने क्या लिख दिया, जी स्टार। यहां पे लिख दो समझाने के लिए कि हमारे पास एल बाई ए कितना होता है, एल बाई ए को हम बोलते हैं जी स्टार, ऊपर लिखा है ऑल दो। अच्छा एक और बात है, पीछे जरा पन्ना पलटो बेटा, तुमने कप्पा क्या पढ़ा था, कप्पा इज इक्वल टू होता है वन बाई रो, है ना। अरे पीछे देखो ना, ये क्या था, कप्पा इज इक्वल टू क्या था, वन बाई रो था। तो अगर रो को इधर भेज दें तो रो का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, वन बाई कप्पा, है ना। तो अगर मैं रो की वैल्यू यहां से निकालूं तो रो, रो को हम क्या लिख सकते हैं, वन बाई कप्पा। तो अगर यहां पे रो लिखा है तो रो की जगह पर अगर मैं वन बाई के लिख दूं कोई दिक्कत है क्या, तो इसे मैंने बोल दिया वन बाई कप्पा और ये हो गया तुम्हारे पास जी स्टार, ठीक। और इधर क्या चल रहा था अपने पास, इधर चल रहा था आर के। अब जरा वैल्यू निकाल लो तो जी स्टार का फॉर्मूला क्या बन गया, G star is equal to बन गया आर इंटू में के, यानी कि कप्पा। और ये फॉर्मूला आपको याद रखना है बस, G star, G star is equal to R K, ठीक है भाई। बोलो भैया चलें कि नहीं चलें आगे, G star is equal to R K याद कर लोगे? बस हमें एक ये फॉर्मूला जो कि तुम्हारे एग्जाम के बिहाफ से बहुत इंपॉर्टेंट है याद करना, ठीक है। फिलहाल अब देखो इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें, हमें कह रहा है इफ के, अब ऑलरेडी बोल रखा है, ये नॉर्मेलिटी तुम्हें डराने के लिए दे रखी बस। केसीएल ऑलरेडी तुम्हें के गिवन है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में हमें के कितना दे रखा है बेटा, ये हमें दे रखा है one point two into ten to the power minus का टू। आर भी हमें क्वेश्चन में गिवन है, कितना दे रखा है साठ, आर और के दे रखा है, पूछा क्या है cell constant, G star is equal to R K, तो हमारे पास फॉर्मूला क्या है, G star is equal to R into में के, वैल्यू पुट कर दो, आर कितना है बेटा साठ, ठीक है, कि के कितना दे रखा है वन पॉइंट टू इंटू में टेन टू दी पावर माइनस का टू, पॉइंट हटा के एक जीरो नीचे बढ़ा के इससे उड़ा, उड़ा दिया, अब बचा बारह, बारह की मल्टीप्लाई करो, बारह चौदह, बारह छत्तीस, बारह चौदह, बारह बारह छह बहत्तर, कितना आ गया बेटा ये आ गया seventy two into ten to the power minus का टू या फिर जीरो पॉइंट सेवन टू, राइट। तो ये हमारा क्या निकल के आ गया, ये हमारा जी स्टार आगे निकल गया, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन में हमें जी स्टार निकालना है तो हमें उसके लिए अलग से कुछ भी नहीं करना है। जी स्टार का एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन फॉर्मूला हमारे पास है, क्या, G star is equal to R into K, का के का मतलब कप्पा, आर क्या तुम्हारा रेजिस्टेंस है ना, तो J is equal to R K. चलें आगे, एक बार इसका भी जल्दी से स्क्रीनशॉट लो बेटा, जल्दी जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो। अब आगे क्या है, आगे हम लोगों को दे रखा है मोलर कंडक्टिविटी और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी। देखो मोलर कंडक्टिविटी और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी के फॉर्मूले तो हमें दो दे रखे हैं, बट उनमें से हम यूज एक का ही कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूं व्हाट इज मोलर कंडक्टिविटी, तो ये हो जाता है हमारे पास क्या, डेल्टा लैम्डा। इसे पहले बात तो लैम्डा पढ़ते हैं, ध्यान रखना। एक तो ये लैम्डा है, ये भी सिंबल किसका है लैम्डा। जैसे सिग्मा दो होते हैं, इसे भी सिग्मा बोलते हो आधा ना को, और ये भी समेशन होता है सिग्मा, ये भी होता है, तो ऐसे ध्यान रखना, ठीक है। लैम्डा एम की पावर सी, ये हमारे पास क्या होता है मोलर कंडक्टिविटी, और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी का सिंबल क्या होता है लैम्डा इक्विवेलेंट, ऐसे लिख दो की पावर सी, है ना। अच्छा, लेकिन इनके फॉर्मूले क्या है बेटा, फॉर्मूला इसका यह है कि लैम्डा एम की पावर जो सी है उसका फॉर्मूला होता है के इंटू में थाउजेंड अपॉन में एम।
अब मेरी बात सुनो, के तो आप पढ़ ही चुके हो, के क्या होता है बेटा? के तो हमारा क्या है, कप्पा होता है। बोलो हाँ ना, अरे बोल तो दो, कप्पा। कप्पा की यूनिट क्या होती है? साइमन सेंटीमीटर इनवर्स, पीछे पढ़ चुके हम लोग। अच्छा यहाँ पे एम क्या है बेटा? एम क्या है? मोलैरिटी। बताओ ना, एम क्या होता है बेटा? मोलैरिटी। क्या क्या होता है? Number of moles of solute upon में volume of solution, mole per litre बोल दें तो ये हमारा क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारे पास मोल लीटर इनवर्स, ठीक है ना। तो ध्यान रखना, तो ये अगर हमें निकालना है मोलर कंडक्टिविटी, तो हमारे पास बेटा केबीएम पढ़ चुके हैं, क्या क्या होता है, थाउजेंड टू थाउजेंड नंबर ही है, और एम क्या होता है, एम हमारे पास मोलर मतलब मोलैरिटी है। तो अगर हमें कहीं पे मोलर कंडक्टिविटी निकालनी है तो उसके लिए हमारे पास जो फॉर्मूले में चीजें दे रखी है वो सब हमें आती है। लेकिन जब आप इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी निकालोगे बेटा, ठीक है, हम लोग जब इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी निकालेंगे तो इसका फॉर्मूला होता है के इंटू में थाउजेंड और अपॉन में एन। अब मेरी बात सुनो, what is N? N क्या है? ये एन नॉर्मेलिटी है, और अगर आपको नॉर्मेलिटी निकालनी है तो आपको क्या चाहिए? इक्विवेलेंट वेट चाहिए। इक्विवेलेंट वेट के लिए क्या चाहिए? एटॉमिक मास चाहिए। तो यार इस फॉर्मूले को यूज करने के लिए जो चीजें हमें चाहिए, नॉर्मेलिटी, फिर इक्विवेलेंट वेट, इक्विवेलेंट के लिए एटॉमिक मास, कितने का याद करोगे? तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं जनरली, हम लोग ये वाला जो फॉर्मूला है वो यूज नहीं करते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो अगर हमें क्वेश्चन में मोलर कंडक्टिविटी निकालनी तो, तो निकाल लेंगे, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी निकालनी तो क्या कहोगे, नहीं आती, ठीक है। इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी हम निकालेंगे ही नहीं, क्वेश्चन आएगा छोड़ देंगे, ऐसा कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। देखो एक रिलेशन देख लो, क्या अगर हमें मोलर कंडक्टिविटी दे रखी है और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी अगर हमें निकालनी है तो इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी का फॉर्मूला क्या होता है, मोलर कंडक्टिविटी अपॉन में एन फैक्टर, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप ये रिलेशन याद करोगे, relation between molar conductivity and equivalent conductivity, ठीक है ना। तो इतना सा आपको अगर ये फॉर्मूला याद है तो हमारा इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी भी सॉल्व हो जाएगा। नहीं तो अगर हमें मोलर कंडक्टिविटी दे रखा होगा और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी नहीं दे रखा होगा तो वो हम नहीं निकाल पाएंगे इस फॉर्मूले से, क्योंकि आप जितने सारे जो एलिमेंट और कॉम्प्लेक्स कोई आ गया तो उसका तुम कैसे निकालोगे वो नॉर्मेलिटी, ठीक है। तो उस चीज को आसान बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ये याद कर लेंगे फॉर्मूला। एन फैक्टर क्या होता है बेटा? एन फैक्टर का मतलब है total number of electron exchange during the reaction, कितने इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान हो रहा है उसी को बोलते हैं हम लोग एन फैक्टर। लिख दूं यहां पे क्या है ये, total number of electron exchange during the reaction, exchange during the reaction, ठीक है ना। तो ये हमारे फॉर्मूले हो गए किसके, मोलर कंडक्टिविटी के और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी के। चलें आगे, इसका स्क्रीनशॉट लो। चलो अब कह रहा है कोलराउश लॉ क्या होता है। देखो यार कोलराउश लॉ क्या है एक्चुअल में, अगर हमारे पास कोई सॉल्ट है ए एक्स बी वाई, तो इसे कैसे करोगे, पहली बात तो इसे तोड़ो जरा, तो लिखोगे x इंटू में a की पावर y प्लस, प्लस का y इंटू में b की पावर x माइनस, b की पावर x माइनस। कुछ नहीं करना है। देखो कोलराउश लॉ से अगर कोई क्वेश्चन, क्वेश्चन आएगा, देखो तुम्हें अगर मोलर कंडक्टिविटी निकालनी है उसके लिए पीछे फॉर्मूला है, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी निकालनी है उसके लिए भी फॉर्मूला है। तो ये दिया क्यों गया, ये दिया गया है बस कुछ सॉल्ट की इक्वेशंस लिखने का। तुम्हें कोई भी सॉल्ट देगा, कहेगा इसके लिए कोलराउश लॉ की इक्वेशन लिख के दिखाओ। आई बात समझ में? अभी कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो अगर हमसे कहता है कि तुम्हें लैम्डा एम की पावर सी निकालनी है, किसके लिए, फॉर एग्जाम्पल MgCl2 ले लो, है ना। मान लो हमें क्या दे रखा है यहाँ पे, हमें यहाँ पे MgCl2 दे रखा है। तो पहली बात तो बेटा Mg किस में जाएगा, 2 प्लस में, और ये हमारे पास 2Cl माइनस हो जाएंगे। एक तो इस रिएक्शन के बिहाफ पे इसे ब्रेक कर लो, यहाँ पे कुछ नहीं होगा तो 1 होगा, 1 तुम्हारा क्या हो जाएगा x इंटू में Mg को A बोल देंगे, ठीक है ना। 2 क्या है यहाँ पे Y और Cl को बोल देंगे B। पहली बताओ यहां तक की बात समझ में आ गई। अब अगर हमें इसका लैम्डा m की पावर c निकालना है, किसका, MgCl2 का, MgCl2 का कैसे निकालेंगे, तो आपको करना क्या है, आपको लिखना है सबसे पहले x इंटू में लैम्डा एम नॉट जो भी आपको दे रखा है, और फिर क्या लिखोगे, a की पावर आप क्या लिखोगे y प्लस, फिर प्लस b, b का मतलब जो भी दे रखा हो, b का y, सॉरी y जो भी दे रखा हो स्टोइकियोमेट्रिक नंबर, और इंटू में क्या लैम्डा एम नॉट और a की पावर x माइनस। इस इक्वेशन में क्या करेंगे, इसकी वैल्यू पुट करनी है बस। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे x की वैल्यू क्या बता 1, तो 1 को 1 ही, लैम्डा एम नॉट हमें क्वेश्चन में दिया होगा तो हम वैल्यू पुट कर देंगे, नहीं तो ऐसे रहने देंगे। A क्या है इन दोनों में से mg, तो mg की power y two, y plus, y क्या है y 2 है तो 2 प्लस हो जाएगा, राइट, और प्लस का y, y कितना बेटा 2, और इंटू में लैम्डा एम नॉट क्वेश्चन में दिया होगा तो रखेंगे, नहीं तो ऐसे रहने देंगे। A की पावर, a क्या है तुम्हारे पास, a है तुम्हारे पास mg, नहीं a है तुम्हारे पास, मैंने कुछ गड़बड़, अच्छा यहाँ पे मैंने a लिख दिया है, b होगा बेटा, ठीक है ना। B की पावर x माइनस यानी कि Cl की पावर माइनस वन। ये तुम्हारा क्या निकल के आ गया, ये तुम्हारा लैम्डा m की पावर c निकल के आ गया, किसका, MgCl2 का, है ना। तो बस हमें करना क्या है, हमें कोई भी सॉल्ट दिया होगा उस सॉल्ट को इस इक्वेशन में पुट करना होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो तुम्हें AlCl3 दिया होता, AlCl3, तो अगर AlCl3 के लिए हमें ये वाली इक्वेशन लिखनी पड़ती है, हम क्या करते हैं, पहले तो इसे तोड़ लेते हैं। जैसे MgCl2 को तुमने तोड़ा, ऐसे इसे तोड़ लो, तो क्या बनाता है ये, ये बनाता है 1 molecule of Al3 plus plus का 3 मॉलिक्यूल ऑफ Cl माइनस, यहाँ पे कुछ नहीं तो 1। अब देखो अगेन ये वैल्यू हो गई x की, ये a हो गया तुम्हारे पास, ये हो गया y, ये हो गया b। अब इस वाली जो तुमने सॉल्ट है इसे उठा के पुट कर दो किसमें, कोलराउश लॉ इक्वेशन में। कैसे निकालोगे देखो जरा, तुम बोलेंगे कि यहाँ पे लैम्डा m की पावर c हमें जो निकालना है ना, किसका, AlCl3 का। क्या करेंगे सबसे पहले x, तो x कितना दे रखा है 1, इंटू में लैम्डा एम नॉट अगर दे रखा है तो सही है, नहीं तो ऐसे पुट कर दो। इंटू में क्या है, a की पावर y प्लस, यानी कि a कितना हमारे पास a है, यहाँ पे हमारे पास Al3 प्लस और प्लस का y कितना है 3 इंटू b की पावर, b कितना दे रखा है हमें, b दे रखा है हमें, लेकिन एक बार क्या करो लैम्डा से मल्टीप्लाई, तो 3 इंटू में क्या लैम्डा एम नॉट।
और बी की पावर वाई माइनस, बी कितना है सी एल, उस पर आ गया माइनस का वन। ये हमारे पास इक्वेशन किसके लिए निकल के आ गई, A L C L three के लिए। तो अगर कोलराउश लॉ से कोई भी इक्वेशन आपके पास क्वेश्चन आता है तो वो बस इतना आएगा कि आपको जो भी रिस्पेक्टेड सॉल्ट्स दे रखे हैं उनकी आपको कोलराउश लॉ इक्वेशन लिख के दिखानी होगी। ये तुम्हारे सामने लिखी है, ठीक है। चलें आगे बेटा। अब देखो बेटा इसकी एप्लीकेशंस क्या है कोलराउश लॉ की। कोलराउश लॉ की एप्लीकेशन ये है कि पहला कुछ फॉर्मूले जो है आपको वो याद करने हैं बस। अगर मैं अल्फा निकालना, अल्फा याद है हम लोगों ने दो चीजें पढ़ी थी, एक डिग्री ऑफ डिसोसिएशन और एक हमने पढ़ा था डिग्री ऑफ एसोसिएशन। तो अल्फा क्या होता है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। अल्फा का फॉर्मूला क्या होता है, अल्फा का फॉर्मूला होता है लैम्डा एम की पावर सी अपॉन में लैम्डा एम नॉट, ठीक है। एक फॉर्मूला आप ये याद कर लो। एक याद होगा डिसोसिएशन कांस्टेंट, यानी कि हम लोग के ए पढ़ते थे। इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है सी अल्फा स्क्वायर अपॉन में वन माइनस का अल्फा। ध्यान रखना अगर मान लो ये वैल्यू बहुत ही छोटी है वन से तो आप इसे नेग्लेक्ट कर सकते हो, जीरो मान सकते हो। तो कहीं कहीं आपको ये भी लिख के मिल जाएगा, कुछ टीचर्स डायरेक्ट डायरेक्ट लिख देते हैं के इज इक्वल टू क्या, सी अल्फा स्क्वायर। तो ध्यान रखना ये सी अल्फा स्क्वायर कब लिखा गया है कि अगर हमारा अल्फा जो है वो बहुत छोटा है किससे, वन से, तो उस वैल्यू को आप नेग्लेक्ट ही कर दो ऑब्वियसली, तो है ना, तो इसे हम डायरेक्ट सी अल्फा स्क्वायर भी लिख सकते हैं। तो ध्यान रखना कि अगर कोई तुम्हारे सामने ये वाला फॉर्मूला लिखे या सिर्फ सी अल्फा स्क्वायर लिखे तो एक ही बात है, बट डिपेंड करता है क्वेश्चन पे। अच्छा तीसरा एक फॉर्मूला आप लिख लो लैम्डा एम नॉट का, क्या है, के इंटू में थाउजेंड अपॉन में मोलैरिटी, तो पढ़ चुके हम लोग, ठीक है। और एक फॉर्मूला आप याद करोगे सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट का, यहाँ मोलैरिटी नहीं, यहाँ पे सॉल्युबिलिटी, ठीक है। और एक हम लोग याद करेंगे केएसपी का। केएसपी का मतलब के तो कांस्टेंट है, एसपी का मतलब सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट। क्या होता है फॉर्मूला, इसका फॉर्मूला होता है x की पावर x इंटू वाई की पावर y इंटू एस की पावर क्या हो जाएगा, x प्लस का y। तो आपको ये चार फॉर्मूले बस एप्लीकेशन में याद करने हैं, जिनका डायरेक्ट यूज हम लोग क्वेश्चन में करेंगे। जल्दी से एक बार देख लो, चारों फॉर्मूलों को लिख लो फटाफट। चलें आगे। देखो अब क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, हमें दे रखा है the conductivity of ten to the power minus two molar C H three C O H is this. और देखो यहाँ पे यूनिट दे रखी है साइमन सेंटीमीटर इनवर्स, इसका मतलब ये हमें क्या क्वेश्चन में गिवन है, के दे रखा है, और ये मोलैरिटी दे रखी है तुम्हें कैपिटल एम, ठीक। के पूछा है और अल्फा पूछा क्वेश्चन हमसे, कह रहा है अल्फा बताओ के, और गिवन क्या है लैम्डा एम नॉट दे रखा है तुम्हें। अच्छा अब देखो अल्फा का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, अल्फा का फॉर्मूला होता है लैम्डा एम की पावर सी अपॉन में लैम्डा एम नॉट. क्वेश्चन में लैम्डा एम नॉट तो मैं डायरेक्ट दे रखा है, लैम्डा एम नॉट की वैल्यू कितनी 390, तो मैंने बोल दिया ये हो गया हमारे पास क्या 390, और लैम्डा एम की पावर सी हम लोग निकाल लेंगे। तो लैम्डा एम की पावर सी का फॉर्मूला क्या होता है, लैम्डा एम की पावर सी का फॉर्मूला होता है के इंटू में थाउजेंड अपॉन में मोलैरिटी। के तुम्हें क्वेश्चन में गिवन है कितना 3.9 इंटू में टेन टू दी पावर माइनस का फाइव, और इंटू में ये वाले टेन टू दी पावर कितने थ्री, और अपॉन में मोलैरिटी भी क्वेश्चन में दे रखा है कितना टेन टू दी पावर माइनस का टू, माइनस का टू ऊपर जाएगा प्लस का टू, तो ये हो जाएगा तुम्हारे पास क्या 3.9 इंटू में टेन टू दी पावर माइनस का फाइव और इंटू में टेन टू दी पावर प्लस का फाइव। भाई देखो तीन जीरो तो पहले से ही थे, माइनस का दो ऊपर गया, तीन दो जीरो और बढ़ गए, अभी प्लस का फाइव माइनस का फाइव कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना 3.9।
ठीक है, इस वैल्यू को उठा के यहाँ पुट कर दो, तो हमारे पास क्या आ गया, ये 3.9, पॉइंट हटाया, एक और जीरो नीचे बढ़ा लिया, कितना कैंसिल, ये कैंसिल हो गया बेटा, क्या बचा अपने पास 0.01। ठीक है, अब के निकाल लो, के ए का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, के ए का फॉर्मूला होता है सी अल्फा स्क्वायर अपॉन में वन माइनस का अल्फा। अब देखो सी क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है, कितना दे रखा है, टेन टू दी पावर माइनस का आ, कितना टू, और अल्फा स्क्वायर कितना निकाला तुमने, अल्फा स्क्वायर तुमने निकाला ten to the power minus two, zero point zero one को क्या लिखोगे, ten to the power minus two, और इसका स्क्वायर तो स्क्वायर कर दो, और अपॉन में वन माइनस का अल्फा। अब एक बात बताओ, ten to the power minus two मतलब जीरो पॉइंट जीरो वन, तो ये वन से तो बहुत छोटा हो गया, तो इसे क्या करेंगे, नेग्लेक्ट कर देंगे, तो ये वाली चीज नेग्लेक्ट कर दो, कितना बचा, ये तो जीरो ही हो गया, मतलब जीरो इन द सेंस वन बचा है ना, तो हटा दो इसे। अब इसका मतलब हमारे पास बचता है ten to the power minus का टू और इंटू में क्या, ten to the power minus का फोर, मल्टीप्लाई पावर ऐड हो जाती है, क्या बचेगा, ten to the power minus का सिक्स। ये हमारा करेक्ट आंसर है। ठीक है, तुमसे क्वेश्चन में क्या क्या पूछा था, के ए पूछा था और अल्फा पूछा था, हमने निकाल लिया। ठीक है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट भी ले लो बेटा। चले आगे देखो अगला क्वेश्चन देखो, कह रहा है the conductivity of saturated solution of BA3PO4 is this, Siemens centimetre inverse, मतलब तुम्हें के दे रखा है और लैम्डा एम नॉट भी क्वेश्चन में गिवन है। कह रहा है केएसपी निकालो। यार देखो तुम्हें एस नहीं दे रखा है, केएसपी का फॉर्मूला क्या होता है, केएसपी का जो फॉर्मूला है वो होता है हमारे पास x की पावर x इंटू वाई की पावर y इंटू s की पावर x प्लस वाई। भाई देखो अगर तुम BA3PO4 को तोड़ते हो, है ना, अगर तुम BA3SO4 है तो SO4 ले लो, SO4 का होल ट्वाइस, इसे जब आप ब्रेक करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री बी ए टू प्लस, और यहाँ पे टू है अपने पास, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस का two S O four two minus. तो यहां से जरा बताओ कितनी वैल्यू आ गई। देखो ये वैल्यू किसकी है, एक्स की, ये वैल्यू है वाई की। तो देखो हमारे पास एक्स भी है, हमारे पास वाई भी है, लेकिन हमारे पास एस नहीं है। तो सबसे पहले आपको एस निकालना पड़ेगा। तो हम लोगों ने जो खेलॉस लॉ की एप्लीकेशन पढ़ी थी उसमें तीसरा फॉर्मूला देखो जरा, ये वाला क्या है, के इंटू में थाउजेंड अपॉन में एस। एस हमें क्वेश्चन में अगर निकालना है तो उसके लिए फॉर्मूला क्या है, lambda M naught is equal to K, K भी दे रखा है, लैम्डा एम नॉट भी दे रखा है, थाउजेंड तो मल्टीप्लाई कर देंगे। चलो आ जाओ। तो कहने का मतलब यह है कि अगर हमें यहाँ पे एस निकालना है तो क्या लिखेंगे, lambda M naught is equal to क्या था फॉर्मूला, के इंटू में थाउजेंड अपॉन में एस होती है तुम्हारे पास सॉल्युबिलिटी। लैम्डा एम नॉट दे रखा है बारह सौ, के क्वेश्चन में दे रखा है कितना बेटा वन पॉइंट टू इंटू में टेन टू दी पावर माइनस का फाइव, और इंटू में ये वाला तुम्हारा थाउजेंड एज इट इज, और यहां से एस। अब क्या करो, इसे उठा के इधर या इसे उड़ा लो। देखो ये पॉइंट उठाया, एक जीरो नीचे बढ़ गया, इस जीरो से ये जीरो कैंसिल, और, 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 और ये दो जीरो से ये वाले दो जीरो कैंसिल, बारह से बारह कैंसिल, यानी कि एस निकल के कितना आ गया ten to the power minus का फाइव। अब जो आपने एस निकाला इसे उठा के उस वाले फॉर्मूले में पुट कर दो, ठीक है ना। ये देखो ये, ये केएसपी का फॉर्मूला है, इसमें वैल्यू पुट करनी है बस। तो केएसपी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक्स की पावर एक्स, एक्स कितना बेटा अपने पास तीन, तो हो जाएगा थ्री की पावर थ्री इंटू में क्या इंटू में y की पावर y, y कितना टू की पावर टू, और इंटू में s कितना निकाला तुमने, s की तुमने निकाला है ten to the power minus का फाइव, और करोगे क्या, x प्लस वाई ऐड कर दो तो तीन और दो कितना हो गया पांच, तो इसका डायरेक्ट लिख दो यहाँ पे पावर फाइव, सॉल्व कर लो बेटा। थ्री का क्या होगा, three into three into three कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है, और टू टू का कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर मल्टीप्लाई में, ठीक है ना, इंटू में हो गया फोर, और इंटू में ten to the power minus का ट्वेंटी फाइव, इसे मल्टीप्लाई कर लो कितना आ जाएगा एक सौ आठ इंटू में ten to the power minus का ट्वेंटी फाइव। ये क्या निकल के आ गया, ये निकल के आ गया के एस पी, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन में तुमसे सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट निकलवाएगा तब भी निकाल लोगे, अल्फा निकलवाएगा या फिर के निकलवाएगा, सबके फॉर्मूले हमारे पास हैं। तो अगर तुमने एप्लीकेशंस जो है कोलराउश लॉ की वो पढ़ ली तो एक भी क्वेश्चन तुम्हारा गलत नहीं जाएगा। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, ठीक है। अब कुछ बचा, अब कुछ नहीं बचा, ठीक है। तो बस इस चैप्टर में सिर्फ बैटरीज बची हैं, बाकी पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। तो नेक्स्ट चैप्टर हमारा जो भी क्लास होगी उसमें हम लोग बैटरीज कर लेंगे, ठीक है। चलो फिलहाल आज के लिए thank you so much, bye.